हेलो गाइस, नेक्स्ट एपिसोड के स्टार्ट से पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। इसे अपने नेक्स्ट एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। लिन जो शन के पास आती है पर शन के पास आकर उससे उसके कंपटीशन के बारे में कोई भी बात नहीं कर रही होती, बल्कि और इधर उधर की बातें कर रही होती है। शन उसे कहने लगता है कि तुमने मेरे रिजल्ट के बारे में क्यों नहीं पूछा। ये सुनते ही लिन तो वहीं पर चुप हो जाती है, पर शन उसको स्टार्ट से लेकर लास्ट तक सारी बात बताने लगता है। ये भी बताता है कि मैंने अच्छा परफॉर्म नहीं किया था, पर फिर भी उन्होंने मुझे एक चांस और दिया है और कहा है कि अगर मैंने अब की बार भी अच्छा परफॉर्म ना किया और अच्छे से शूटिंग ना कर पाया तो वो अब कभी भी मुझे अपनी टीम में नहीं रखेंगे। मैंने उनसे एक चांस मांगा तो उन्होंने कहा कि ठीक है, एक चांस तो मैं दे देता हूँ। अभी दो हफ्तों में सभी ट्रेनर्स का टेस्ट होने वाला है, तो उसी में तुमने भी टेस्ट देना है। अगर तुम उसमें फर्स्ट आ जाते हो तो तुम्हें रख लिया जाएगा। अब ये सुनने के बाद तो लिन शैन के लिए खुश होने लगती है। फिर जब दोनों बाहर आते हैं तो दोनों बाहर खड़े होकर उन दोनों का वेट कर रहे होते हैं। उन्हें भी वो दोनों बता देते हैं कि शैन सिलेक्ट हो गया है। वो तो इतना खुश होने लगता है, कहने लगता है कि अभी हम पार्टी करने के लिए चलते हैं। शैन कहने लगता है कि इतनी जल्दी भी नहीं है, और लिन कहते हैं कि हाँ अभी तो सिर्फ सिलेक्ट हुआ है, आगे जाके पता लगेगा कि टीम में जा पाता है या नहीं जा पाता। ऑफिशियल होगा तब हम पार्टी करेंगे, अभी हम सिर्फ स्नैक से ही काम चला लेंगे। और इसके बाद शैन जब लिन को उसके हॉस्टल तक छोड़ने के लिए जाता है, लिन उससे बातें करते हुए जा रही होती है। फिर जैसे अपने हॉस्टल पहुंचते तो उसे याद आता है कि उसने तो उसे कॉन्ग्रेचुलेशन नहीं कहा कि उसे तो एक चांस भी मिल गया है, तो वो उसे कॉन्ग्रेचुलेशन भी कहती है और उसकी चिक पे किस भी करके चली जाती है। शैन भी इसके बाद खुश हो रहा होता है। हमें दूसरी तरफ गुशाओ दिखाई जाती है जो अपनी जॉब कर रही होती है। अपनी जॉब का काम फू से लेने के लिए आती है, पर फू से बताता है कि तुम्हें तुम्हारा काम लॉयर चैन से मिलेगा। तो वो ये बात सुनकर उनसे काम लेने के लिए चली जाती है। वो जो इसे काम देता है वो काफी ज्यादा काम होता है, पर फिर भी गुशाओ हार नहीं मानती, बल्कि काम करने के लिए बैठ जाती, ना इधर देखती ना उधर देखती, बस अपना काम किए जा रही होती है। यहाँ तक कि फू भी जाते हुए उसे देखता है और उसे इस तरह दिल लगाकर काम करते देखकर भी खुश हो जाता है। बाकी जो लोग वहाँ पर काम कर रहे थे वो लोग भी चले गए थे क्योंकि ऑफ का टाइम हो गया था। लास्ट में बस गुशाओ रह जाती जो अपना काम कम्प्लीट करने के बाद लॉयर चैन को दिखाने के लिए जाती है। वो इसके काम को देखकर इसकी काफी ज्यादा तारीफें वगैरह करते हैं क्योंकि जो गलती उन्होंने निकालने को कहा था कि ढूंढो इन समय से, वो इसने ढूंढ दी थी। गुशाओ अपने डॉम में वापस आती है तो सबके लिए वो बारबेक्यू भी लेकर आई थी। वो एक साथ बैठकर खाने लगती हैं। आज गुशाओ काफी खुश थी तो वो दोनों पूछने लगते हैं कि तुम आज इतना खुश क्यों हो, हमें भी तो बताओ। तो वो उन्हें बताने लगती है कि आज जो मुझे काम मिला था ना, वो काम मैंने बहुत ही ज्यादा अच्छे से किया है और मेरी तारीफें वगैरह भी हुई, इसलिए मैं आज बहुत ही ज्यादा खुश हूँ। लिन जो अपने काम में लगी होती है तो वो उससे पूछने लगती है कि तुम ये क्या कर रही हो। तो वो बताने लगती है कि शैन अब अपनी ट्रेनिंग कर रहा है, उसके पास दिन भी काम है, तो मैं नहीं चाहती कि वो अपनी फिजिक्स की क्लास जाकर ले, तो मैं ही उसकी जगह पर जाकर लूंगी। और मैं सोच रही हूँ कि मैं अपनी कौन सी क्लास स्किप करूँ जो मैं शैन की क्लास फिजिक्स ले पाऊँ। वो तो इस तरह उसको देखकर कहने लगते हैं कि लगता है लड़की बिल्कुल ही प्यार में पागल हो गई है, और क्या तुम उसका मोबाइल भी लोगे ताकि ट्रेनिंग में उसे कोई भी तंग ना करे। तो वो कहने लगती है कि हाँ मैं उसका मोबाइल लूंगी, पर वो कहते हैं कि लड़के तो अपना मोबाइल नहीं देते, उनकी बहुत सी प्राइवेट चीजें होती हैं, क्या वो तुम्हें अपना मोबाइल दे देगा। अब ये बात तो लिन भी सोचने लगती है और शैन जो भागते हुए लिन के पास आता है और लिन से कहने लगता है कि तुम इतनी सुबह आ गई। तो वो कहने लगती है कि आज तुम्हारा फर्स्ट डे है ना ट्रेनिंग का, इसलिए मैं तुम्हारे पास आ गई। तो कहता है कि अच्छा ऐसी बात है। तो लिन उससे उसका मोबाइल मांग लेती है और कहने लगती है कि मैं चाहती हूँ कि तुम अच्छे से ट्रेनिंग पर फोकस करो और अपना मोबाइल मुझे दे दो। शन भी फौरन से अपना मोबाइल निकाल कर उसे दे देता है। अब जब पासवर्ड लगा होता है तो वो उसे कहते हैं कि पासवर्ड भी बताना पड़ेगा। शन कुछ बोलता है इससे पहले वो कहने लगती है कि तुम्हारी कुछ प्राइवेट चीजें वगैरह होंगी, अगर तुम डिलीट करना चाहते हो तो ले लो। पर लिन तो उसे पासवर्ड ही बता देता है। तो वो कहने लगती है कि क्या पासवर्ड है जो एक डेट होती है। शन उसकी तरफ देखने लगता है कि याद करो ये कौन सी डेट है। उसे याद आ जाता है कि जिस दिन हमने फर्स्ट टाइम किस की थी। लिन तो शर्मा से जाती है पर शन उसे कहने लगता है कि मैं अपनी टीचर के लिए अच्छे से ट्रेनिंग करूंगा। और लिन भी उसे कहकर जाती है कि मैं तुम्हारी अटेंडेंस मिस नहीं होने दूंगी, बल्कि तुम्हारी जगह पर जाके मैं क्लास लूंगी। शन उसे कुछ भी नहीं कहता और वो जब वहाँ से चली जाती है तो शन भी अपनी ट्रेनिंग के लिए चला जाता है। लिन भी शन की क्लास लेने के लिए आ जाती है। रोंग उसे देखकर कहने लगता है कि ये प्यार के चक्कर में आई हो क्या? तो वह कहने लगती है कि नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं, बल्कि शन अपनी ट्रेनिंग में बिजी है तो मैं उसकी जगह पर क्लास लेने के लिए आ गई हूँ। और वो उसे बताने लगता है कि शन ने जाने से पहले अपनी रिपोर्ट वगैरह दे दी थी कि वो ट्रेनिंग के लिए जा रहा है तो उसको अपनी कुछ क्लासेस वगैरह मिस करनी पड़ेंगी। अब ये बात सुनकर लिन तो सोचने लगती है कि मैंने तो उसको क्लास के बारे में बताया था पर उसने मुझे कुछ भी नहीं कहा, बल्कि आगे से स्माइल कर रहा था। और जैसे ही वो शन का मोबाइल ओपन करती है तो उसे एक अपनी वीडियो नजर आती है जिसे वो देखने लगती है। शन ने उस वीडियो को एडिट किया हुआ था अपनी और उसकी पिक्स लगाई हुई थी। लिन तो उस वीडियो को देखकर काफी खुश होती है और हमें शन दिखाया जाता है जो ट्रेनिंग के लिए आता है पर उसके कोच उसके पास आते हैं और कहने लगते हैं कि तुम्हारा अभी फिजिकल फिटनेस का टेस्ट नहीं हुआ ना, तो तुम्हारे लिए मैं सर लेकर आया हूँ, यही तुम्हारा टेस्ट लेंगे। अब वो सर जो करवा रहे होते हैं वो शन काफी मुश्किल से कर तो रहा होता है पर उन सब चीजों में पास हो जाता है, बस एक चीज में पास नहीं होता। बट उसका इतना मसला नहीं था जितना इशू उसके कोच उसका बना लेते हैं। कहने लगते हैं कि तुम इस चीज से गिव अप कर लो, तुम्हारे लिए अभी भी मौका है, ना अपना टाइम वेस्ट करो ना हमारा। वो कहने लगता है कि मैं गिव अप नहीं करूंगा और उनके सामने अपने एक्सरसाइज करना स्टार्ट कर देता है। जो सर आए थे वो तो कोच के मुंह को देख रहे होते हैं कि मैंने कब ऐसा बोला कि वो इस ट्रेनिंग से ही गिव अप कर दे, जबकि उस चीज का तो ऐसा कोई मसला भी नहीं है। बट कोच तो इसलिए कह रहा था ताकि वो अच्छे से ट्रेनिंग करे और लास्ट में फाइनल में जाकर वो बहुत अच्छा परफॉर्म भी करके दिखाए। और ये बात टेस्ट लेने वाले सर भी समझ जाते हैं। शन तो बस अपनी ट्रेनिंग किए ही जा रहा होता है। उसको पानी देने के लिए भी रोंग उसके पास आता है और साथ ही साथ उसका मोबाइल भी दे देता है कि ये मुझे लिन देकर गई है। तो वो अपने मोबाइल को ओपन करके देखता तो उसकी एक पिक होती है जब वो अपनी ट्रेनिंग कर रहा था। लिन ने उसकी पिक बना ली थी और उसमें यह भी लिखा था कि मेरा बॉयफ्रेंड तो सीरियस होकर भी बहुत प्यारा लगता है। इधर हमें गुशाओ दिखाई जाती है जिसको लॉयर चैन ने बुलाया हुआ था अपने काम के लिए, क्योंकि वो उसे टफ टाइम देना चाहते थे और अपना काम किसी दूसरे पर डालना चाहते थे, वो भी एक न्यू इंटर्नशिप पर आई हुई लड़की पर, क्योंकि ये बात उसे हजम नहीं हो रही थी कि उसने इतनी जल्दी काम कैसे कर लिया। यहाँ तक कि उसके काम में से गलतियां निकाल रहे होते हैं और अपना काम भी दे रहे होते हैं। गुशाओ ने कुछ बोलना तो चाह रही होती है पर उन्हें कुछ भी नहीं बोल पाती, बल्कि उनका काम पकड़ कर करने भी वाली होती है। पर पीछे से आकर ये सारी बातें फू सुन लेता है। अब फू तो डायरेक्ट अंदर आ जाता और कहने लगता है कि तुम्हारा तो आज ऑफ था तो तुम यहाँ पर क्या कर रही हो। लॉयर चैन बोलने लगता है कि इसको मैंने बुलाया था।
काम के लिए। वो तो उसके मुंह पर ही बातें सुना देता और कहने लगता है कि लगता है आपको अपने काम के लिए लोग कम पड़े हैं जो आपने मेरी इंटर्नशिप वाली लड़की को चूज किया है, और मैं आपको आइंदा से बता दूं कि कभी भी इसको काम देना होना पहले मुझसे पूछेगा, क्योंकि ये मेरे पास आकर इंटर्नशिप कर रही है, इसलिए आपको इसको यूज करने की कोई भी परमिशन नहीं है। ये कहकर वो गुशाओ को वहाँ से जाने को कहता है। गुशाओ भी ये बात सुनते साथ ही वहाँ से भाग जाती है। फिर गुशाओ फू को thanks कहने के लिए आती है। फू कहने लगता है कि मैंने जो तुम्हारी हेल्प की, तुम इस हेल्प को ऐसा समझ लो जैसे तुमने दिल लगाकर काम किया था, मैंने उसी का रिस्पॉन्स दिया है, क्योंकि जो तुम्हें काम दिया जाए वो तुम काफी अच्छे से करती हो। और फिर उससे पूछने लगता है कि तुम अपनी यूनि के फर्स्ट ईयर में ही इंटर्नशिप करने के लिए क्यों आ गई, अगर मैं तुम्हारी जगह पर होता ना तो हमेशा ज्यादा टाइम अपनी क्लास को देता ना कि जॉब्स वगैरह को। गुशाओ तो उसे कुछ भी नहीं बोल पाती, पर फू से कहता है कि इस बारे में जरूर सोचना कि तुम्हें इंटर्नशिप करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। तो गुशाओ उन्हें thanks कहकर वहाँ से चली जाती है। चैन दिखाया जाता है जो रोज अपनी ट्रेनिंग किए जा रहा होता है। इसी तरह दिन गुजरते जा रहे होते हैं, सभी उसके लिए खाना वगैरह भी रख जाते हैं कि उसे किसी चीज की कमी ना आए। ये सारे काम पीछे से लिंक करवा रही थी। शैन भी हमेशा खुशी होता है उन चीजों को देखकर जो वो चीजें रख कर जाते हैं उसके लिए, और अपनी ट्रेनिंग को दोबारा से स्टार्ट कर लेता है। और फाइनली वो दिन आ गया था जिस दिन इसका टेस्ट था। घर से रेडी वगैरह होकर अपना टेस्ट देने के लिए आ जाता है। वो तो अपना टेस्ट देने के लिए आता ही है, तो बाकी दोस्त भी उसे देखने के लिए आए होते हैं जिनमें लिन भी होती है। और जैसे इनका फर्स्ट राउंड स्टार्ट होता है तो शैन इतना अच्छा स्कोर नहीं करता, पर इतना बुरा भी नहीं था कि इसके जीतने के चांसेस ना हो। ये सब उन्हें बैठा रॉन्ग बता रहा होता है कि ऑप्शन को कितना करना चाहिए और ऑप्शन को कितना करना चाहिए। इसी तरह एक एक राउंड गुजरता जाता है। जो लोग सबसे कम स्कोर करते हैं उनको निकाल दिया जाता है। इसी तरह एक एक करके निकालते और शैन अपना स्कोर बनाते फाइनल में आ जाता है। अब फाइनल में आने के बाद शैन अगर फाइव के फाइव स्कोर कर लेता है तो वो जीत जाएगा, अगर उसने एक भी काम किया तो वो हार जाएगा। अब मुकाबला काफी टफ हो चुका था और शैन के ऊपर भी बहुत ज्यादा बोझ था, बट फिर भी शैन स्कोर करता है और सच में वो फाइव के फाइव परफेक्ट स्कोर करता है, जिसके बाद तो उसके लिए सब इतना खुश हो रहे होते क्योंकि वो विनर बन चुका था। यहाँ तक कि उस लड़की को भी हरा दिया था जो बहुत ही ज्यादा एटीट्यूड दिखा रहा था, पर शैन तो बस लिन को देखकर खुश था। फिर हमें गुशाओ दिखाई जाती है जो फू के पास आती है और फू को आकर बता देती है कि मैं ये जॉब छोड़ रही हूँ, अब मैं अपनी पढ़ाई पर ही फोकस करूंगी। वो तो ये सुनकर खुश हो जाता है और गुशाओ फू से कहने लगती है कि मैंने यहाँ पर आने के बाद अपनी लाइफ में बहुत कुछ सीखा है। तो वो भी कहता है कि हाँ, जब तुम पहले दिन आई थी तुम कुछ और थी, पर अब तुमने अपने आप में बहुत ज्यादा चेंज किया है और ये बहुत ही ज्यादा अच्छी बात है। गुशाओ पूछने लगती है कि अगर फ्यूचर में मुझे कभी आपकी हेल्प चाहिए हो तो मैं आपसे क्या आपकी हेल्प ले सकती हूँ? तो वह कहने लगता है कि हाँ जरूर, और उसे हैंडशेक भी करता है। पर गुशाओ तो उसके साथ हैंडशेक करने के बाद कहती है कि वैसे आप काफी क्यूट हो। ये कहकर वहाँ से भाग जाती है। और इधर शैन दिखाया जाता है जिसको ऑफिशियली एक टीम में भेज दिया जाता है और उसी टीम में रोंग भी होता है जो काफी खुश होता है, उसके लिए क्लैप करने लगता है। और फिर से जब उनकी ट्रेनिंग चल रही होती है तो अच्छे से उनका टेस्ट लिया जा रहा होता है और टेस्ट में जब सभी पास हो जाते हैं तो शैन भी उन सबके साथ वहाँ से जाने लगता है, पर कोच तो उसे रोक लेता है और कहने लगता है कि तुम दोबारा से अपना टेस्ट दोगे। तो शैन भी कुछ भी नहीं बोलता बल्कि दोबारा से उन्हें वैसे करके दिखाने लगता है और इस बार सच में टीचर उसे पास भी कर देते हैं, पर कोच को।
वैसे ही शैन के साथ कोई पर्सनल दुश्मनी थी जिसकी बेस पर वो फिर भी शैन से खुश नहीं होते। और शैन के वहाँ से जाने के बाद कोच कहने लगता है कि मैं इसको इसलिए ऐसा कहता हूँ क्योंकि मुझे पता है ये कर दिखाएगा और अगर ऐसा बोलूंगा तो ये कुछ करके दिखाएगा ना। तो फिर इसके बाद शैन भी गुस्से में आकर अपनी ट्रेनिंग करना स्टार्ट कर देता है और यहीं पर हमारा ये पार्ट भी एंड हो जाता है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना।